दोस्तो टेकनिकल वी सुबटार में आपका स्वागत है आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने वाटसप की डीपी को जिसको चाहे दिखा सकते हो जिसे चाहे चुपा सकते हो तो दोस्तो हम चलते अपने वाटसप पर वाटसप पर जाने के बाद जैसे ही ऐसा आपको interface दिखेगा तो यहाँ पर आपको क्या करना है ऊपर की side आपको दिख जाएगा यह three dots का दिख जाएगा यहाँ पर आपको click करना है जैसे आप three dots पर click करेंगे यहाँ पर नीचे की और दिख जाएगा आपको setting का option मिल जाएगा एक setting के option पर click करेंगे और setting के option पर click करने के बाद आपको दूसरा option मिलेगा जो कि होगा privacy का इस privacy के option पर आप click करेंगे जैसे privacy के option पर click करेंगे यहाँ पर बहुत सारे option आपके सामने खुल जाएंगे यहाँ पर एक आपका last scene का online दिखाएगा एक आपका profile photo का यहाँ पर option खुल जाएगा मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर profile photo का option खुल जाएगा तो अभी हमने profile photo जो DP है उसको हमें छुपाना है या किस किस को दिखाना है यह चीज हम देखेंगे हमें क्या करना है profile photo पर click करना है और यहाँ पर आपको चार option मिल जाएंगे इसमें से पहला option है everyone कि आपकी dp सभी को दिखे ठीक है दूसरा option है my contact जो आपके contact number add है mobile में whatsapp पे हैं बस उनी को दिखे जो कोई extra कोई भी हो वो उसको नहीं दिखेंगे ठीक है जो contact है जो my contact जो उसमें add हुए हैं तुमारे whatsapp में सिर्फ उनको दिखेंगे और nobody यदि इसको click कर देते हैं तो किसी को भी आपकी dp नहीं दिखाई देगी तो आपको यदि सभी को दिखाने हैं तो पहले वाले पे click कर दें यदि आपको उनी बंदों को दिखाने हैं आपके whatsapp पे हैं जो आपके पहले से ही आपसे जुड़े हुए हैं तो my contact पे click करें यदि किसी को भी आपने अपनी dp share नहीं करनी है तो आप nobody पे click कर दें और इसको यहाँ पे nobody पे click कर देंगे तो आपको किसी को भी आपकी dp नहीं दिखाई देगी तो दोस्तों यहाँ पे ऐसे मैं my contact पे रख देता हूँ इसको और यहाँ से back कर देता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं आप यहाँ पे show कर रहा है profile photo my contact यह देख सकते हैं कि my contact जो आपके whatsapp पे contact है उसरिफ उनी को show करेगा तो दोस्तों इसी में एक add आपको और दिखा देता हूँ एक चीज और add कर देता हूँ यहाँ पे last scene यहाँ आपको last scene भी छुपाना है किसी से जिसको दिखाना है उसी को दिखा सकते हैं last scene पर यहाँ पे click करेंगे और यहाँ पे भी आप choice कर सकते हो कि यहाँ को दिखाना है या my contact तो यहाँ पे my contact को मैं click कर देता हूँ अपने के लिए और यहाँ पे जो आपका last scene होता है वो भी यहाँ पे दिया हुआ है option last scene ओन लाइन जो दिखाई देता है वो भी आपको सभी को दिखाना है या नहीं दिखाना है तो same दिखाना है तो इस पर किलिक रहना है जो everyone पर कर देंगे तो यहाँ पर यह भी आपके दो option मिल जाते हैं तो दोफ्तों यह आपको वीडियो अच्छी लगे है तो वीडियो को like करें और channel को subscribe करें आपको अच्छी अच्छी वीडियो यहाँ पर channel पर मिलती रहेंगे thank you दोस्तों मिलते हैं next वीडियो में